कारवान टीबी हर पल आपके साथ फैजुल्ला पुर मार्ग बनने की हुई शुरूरात रोट की होने लगी साफ सफाई ये रोट बाड नमबर साथ की जला पंचास सदस हाजी मुन्य अनसारी ल्यागती ने बनवाने का प्रयाश शुरू किया है बरसों से ये रोट बदहाल और खस्ता हाल था लोगों का निकलना होता था इस रोट से धूमल अभी भी मेन हैवे से लेकर आदे गाउं तक का रोट पी डवली डू के अंदर आता है जिला पंचायद द्वारा नहीं बनवाया जा सकता बाकी का काम सारा काम जिला पंचायद की तरफ से बनवाया जाएगा उसकी शुरुआद भी हो चुकी है जी हाँ जिला बरेल नवागों शेतर के गाउं फैजलापूर मार का बनना शुरू हो गया है रोट की साफ सफाई भी शुरू हो गई है ये गाउं बार नमबर 7 के जिला पंचाई सदस हाजी मुन्यानसारी लियाकती का गाउं है जो बरसों से बदहाल था जब बहे जिला पंचाद अद्यक्ष रश्मी पटेल के सामने प्रस्ताव रखा फिर जिला पंचाद अद्यक्ष रश्मी पटेल ने इस मार को गड़ा मुक्ती में लिया था जिला पंचाद अद्यक्ष रश्मी पटेल के तरफ से काम शुरू हो गया है दो चार देन में काम शुरू भी हो जाएगा और ये मार जिला पंचाइट सरस बार नमबर साथ के हाजी मुन्यनसारी लियाद की द्वारा कराय जा रहा है गौर तलबो इस रोट से होकर दरजनों बर गाउं का गजरना होता है इस रोट के बनने से लोगों को काफी सहलियत हाजिल होगी जिला पंचाइट रश्मी पठेल का कहना है जिले के हर गाउं में जिला पंचाइट का पत्थर लगा होगा देखिए कारवाण टीवी के लिए रियाज गुडवन सारी की ये खास रिपोर्ट क्या पत्रकार शाब आपको मुझसे अलावा कोई भी जिला पंचाइट सदस नहीं मिलता है जब जब मैं निकल के जाता हूं तो आप मेरा रास्ता रोपते हैं और यहीं पूंचते हैं यह रोट कपड़ेगा तो मैंने अपने करकल्मों से और मानिये अध्यक्ष महोदे के करकल्मों से इस रोट को पास करा लिया और इसमें जल्द से जल्द जामर और पथर का काम शुरू हो जाएगा आप पूंचते हैं और इस पर निर्मार शुरू हो रहाएगी बता दीजिए आप इस पर निर्मार शुरू होने में ज्यादे से ज्यादा तीन से चार दिन लगांगे मतलब कुल मिला के यह कि दस्तारीक से पहले इस पर काम शुरू हो जागा यह अभी जो जेसी भी मशीन से इसकी जो इदर उदर की सैटे हैं वो दुरस्ती करण करी गई हैं आगे जो बजरी और डामर का काम होगा वो एक हफता के अंदर शुरू हो जाएगा मेरा यह चेतर जरूर है मगर मेरी मजबूरी यह है कि यह गन्ना शिमिती के उससे पिछली पंच बर्शिये में हो चुका था उस बज़े से यह जिला पंचात के माद्यम से रोड नहीं हो सकता है मैं पिर्याश करूंगा मानी विदहक जी से कि इस रोड को जल्द से जल्द वो अपने कारियों जना में लेके इसको पास कराएं जो सेतल से और फैदुल्लापूर राजगार्ड मार जुरस्त हो जाए